देख लियो चौपाल रे सब बड़ा बड़े राओ जी सब लोग लुगायाओ जी ता परियान ने संग लियाओ जी देख लियो चौपाल देख लियो चौपाल रे सब बड़ा बड़े राओ जी सब लोग लुगायाओ जी ता परियान ने संग लियाओ जी राजस्थान केवल मरभुमी और पथरेली जमीन के लिए ही प्रसद्ध नहीं है राजस्थान अपनी आन, बान, शान और शौर्य गाथाओं के लिए देश ही नहीं, विदेशों में भी अपनी पहचान रखता है अब राजस्थान राजी की धर्ती एक और नया अध्याय अपने तार में जोड रही है ये गाथा लिखी है प्रदेश के मेवाड अंचल के राजसमन जिले की ग्राम पंचायत पिपलांत्री ने पिपलांत्री का पर्यावरण महुसव 21 शरावदी का वो आंदोलन है जो भारत वर्षी नहीं, वरण विदेशों के लिए भी अनुकर्णिय है वो है बेटियों का मान, व्रिक्षों का सम्मान सामाजिक जागरुता और पर्यावरण संरक्षन को एक अनुथी मिसाल पिपलांत्री ने कायम की है मैं आज पेडों पर राखी बान कर इन पेडों को अपना भाई मानूंगी कभी भी इन पेडों को नुक्सान नहीं पहुचाऊंगी एवं इन पेडों के काटने में और काटने वालों को रोकने में सैयो करूंगी आख पानी को पानी को व्यारत नहीं करूंगी इस गाउं में ग्रामवासियों और प्रवासी राजस्थानियों ने प्रेढ़ना पाकर सन 2006 में पर्यावरण महुसब मनाना शुरू किया और अब साल 2019 आते आते ये महुसब देश और विदेश के लिए कौतुहल का विशय बन चुका है प्रकृती और मानविकी संतुलन को कायम रखने वाले इस पर्यावरण महुसब का मूल मंत्र है बेटी, पानी, पेड, गोचर भुमी एवं बन्य जीवों को बजा कर प्राकृतिक आधारित रोजगार उपलप्ट करवाना नीम, पीपल, बर्गद, आवला, शीशम और आमसहित हजारों की तादाद में यहां पौधे रोपे जाते हैं जिनका व्रक्ष बनने तक ध्यान रखा जाता है ठीक उसी प्रकार जैसे एक माँ अपने बच्चे का खयाल रखती है परिवार अपने परजनों का ध्यान रखते हैं पौधों के व्रक्ष बनने में लगने वाली प्रक्रिया और समय के साथ जो क्रियानवन विधी पिपलांटरी के बाशिंदों ने अपनाई वो अब जानी जाती है पिपलांटरी मॉडल के नाम से तो आईए देखते समझते हैं और जानते हैं कि क्या है ये पिपलांटरी मॉडल जिसके कारण पचपंसों की आबादी वाला पिपलांटरी गाउं वैशुविक पर्त पर अपनी अमिट छाप छोड़ चुका है 21,000 रुपे की राशी का उस बेटी के नाम फिक्स डिपॉजिट करवाया जाता है ग्रामवासियों की यही सोच सामाजिक वा पर्यावरण क्रांती बनकर पिपलांटरी का नाम रोशन कर रही है इसी सोच ने जर्म दिया है पिपलांटरी मॉडल को सालदर पिपलांटरी मॉडल अपने नए आयाम स्थाफित कर रहा है 2019 के पिपलांटरी पर्यावरण महुसम में ग्राम पंचायट की 65 नवजाग बच्चियों के नाम पर 111-111 पौधे रुपे गए यानि एक बेटी के नाम पर 111 पौधे तो 65 बेटियों के लिए रौपे गए पौधों की जंग्या अजारों में पहुंच जाती है खास बात ये भी है कि जिस परवार की बिटिया के नाम पर पौधे रौपे गए है वो परवार अन्य ग्राम वासियों और पंचायट की मदद से इन पौधों की देख्भाल करते है और जब तक पौधे व्रिक्ष बनते है तब तक नई पौध तयार हुचकी होती है पर्यावरन और पारवारिक संतुनन के लिए पर्यावरन के महत्वि के साथ ग्राम वासियों ने पच्चियों के सुखद और सुद्र भवशे के लिए प्रतेग बच्ची के नाम पर 21-21 हजार रुपे का फिक्स डेपॉजिट प्रधान मंत्री सुकन्या सम्रधी योजना में करवाए है इस अनुकर्णिये पहल के साक्षी बने रासमन जिला कलेक्टर अरविंद पोस्वाल आए जानते हैं इस बारे में जिला कलेक्टर क्या कहते हैं अज उनकी माहों का भी संवान किया गया उन बेटियों का संवान किया गया और उनी के उस बेटी की जनम की खुशी में आज हम रिक्षार ओपन भी करेंगे तो मुझे लगता है पिपलांतरी अब तो पूरे देश में नहीं पूरे विदेश में फेमस हो चुका है आप यहां वो लोगों को देखो जहां पे आपका फॉरेंड मीडिया के लोग है फॉरेंड एंजियों के लोग है तो टूरिजम के साथ साथ यहां से प्रेड़ना लेके जाएं कि जो परेवरन की दिश्टी से जो काम यहां पर हुआ है और इससे पहले भी सरकार इस बारे में काफी बार सोच चुकिया पिपलांतरी की इस मोहिम को ताउम्र यादगार बनाये रखने के लिए इस महुसम में सहीयोग देने के लिए दूसरे राजियों में जाबसे प्रवासी राजस्थानी भी पीछे नहीं आखिर हो भी क्यों न? अपनी जड़े आखिर आसानी से नहीं छूटती पुण्य सभी बटोर न चाते हैं ये पुण्य भी ऐसा कि आवे वाली पेडियां अपने पूर्वजों को उनके किये गए काम के लिए हमेशा याद करती रहे पिपलांत्री में हमारी मुलाकात ऐसे ही एक प्रवासी राजस्थानी देवी लाल महता से हुई आईए सुनते हैं कि इस पर्यावरण महुसव वा अनुकर्णिय परंपरा का पानल करने में जुटे देवी लाल महता के विचार आज बीपलांतरिक ग्राह में परियावन महसव के रूप में मनाये जा रहा है, बहुत दूदूर से सब लोग आए हैं, हम भी बंबे से सब परिवार आए हैं. सबसे पहले विप्लांदरी से स्टार्ड हुआ है शामसुजी के नेतरतुर में गाह में जो भी बच्चे जनमें लेती थी उनके उपर 111 पेड़ लगाया जाते थे और 216 रुपया उनके नाम के अब भी की जायती थी सबसे पहले यह गाह में कुछ भी नहीं था एक दम जंगल की तरह था और कुछ भी कर रहे नहीं था अपने पालीवाल साब ने यह ग्राम को इतना विक्षित कर दिया है कि आज दूर विस्देश सों भी लोग कमारे यह आ रहे हैं आज एक जंगल पूरा दूसरे लोगों सा नाजाज कबजा था शाम दूरी की नेतरों में इसको हटा के एसा परण दिया कि पूरा विस्व में इसका संदेश जा रहा है आज जो भी गाम में लड़किया गरीब लोगों को भी पैदा होती है उसके नाम से 21,000 पर जमा किया जाते हैं और उसके जिवन के आगे रक्षा बेटी पड़ाओ योजना में सबसे बड़ी योजना यह है तो हम यहीं संदेश ने जाए पूरत देश में इस तरह का वातर मनाएं बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ योजना साथ में जाड़ व्रक्षर अपन से जोड़ा गया है पिपलांतरी पर्यावरण महुसव महस एक आपचारता नहीं है ये एक मोहिम के रूप में पिपलांतरी के रहवासियों की आदत और परंपरा बन चुका है इस मोहिम को सफल बराने जहां एक ओर ग्राम वासी अपने स्थरबर जुटे हैं तो वहीं ग्राम पंचायत के कर्म पचारी भी पीछे नहीं आशा सहयोगनी मीना दवे इस बारे में क्या क्याती हैं आईए उन्हीं से जानते हैं कोई अफसोस ना करे और अपने यहां जितनी भी बेटियां पेदा हो रही है आज उनके लिए हमारे यहां गाव में सब बेटियों के नाम पर 111 पोदे लगाया जा रहे हैं और बच्चियों की भूर्ण हत्या के बारे में उनको सबको समझाया जाता है कि कोई बेटी को बो करेंदी जाती है वरक्स लगाते हैं उनको अपने भाई के समान हम उनको आदर समान देते हैं और उनको वह बोलते हैं कि हम आपकी रक्षा करेंगे पेड़ नहीं काटेंगे ना किसी को काटने देंगे और अधिक से अधिक पेड़ लगाने पर उनको उनके उपर जोड़ द समेख़कर आज के हरे भरे पिपलांटरी के पीछे ग्राम पंचायत के पूर्व सर पंच्छ श्यामस्दरपारिवयल का एहम योग्दार है कि पालिवालकी एक सपने आकार लेते हुए आकाश खो चुलिया हिए है पिपलांत्री पर्यावरण महुसब के बारे में श्याम सुंदर पारिवाल क्या कहते हैं जानते हैं उन्हें की जबानी पेड़ काटे जाते थे वाज पेड़ बचाया जा रहे हैं और पानी का महत बेटी का महत लोग समझने लगें और यह काम प्लांत्री में पिछले 2006 से आज तक आनावरत जारी है और यहां से पूरे देश में कई ग्राम पंचायते प्रेड़ना लेकर अपने अपने क्षेत्र म समझ रहे हैं लोग कि बेटी बचाना आवश्यक है बहुत जरूरी है अगर मानों को बचाना तो बेटी को बचाना पड़ेगा पानी बचाना हमारे सामने आज सबसे ज़्यादा जरूरी हो गया है और पेड़ों की कई महतों को भी लोग समझने लगे हैं इस तरह के काम पि स्कूल भावना से जनता का सीधा जुडाव था पेपलांतरी के इस पर्यावरणवा सामाजिक अनुष्ठान की सफलता के पीछे वो सारे परिवार हैं जिनकी बेटियों के नाम से पौधे रोपे गए और बेटियों के भवेश को सुद्रण करने के लिए आर्तिक साहता दी ग लड़की का जन्म हुआ है मैंने पांच मेने पहले लड़की को जन्म दिया आज मेरे पूरा गाउं इस लड़की के जन्म पर इतना बड़ा मोचसव कर रहा है उसके लिए मैं बहुत-बहुत आभारी हूं लड़कियों के अच्छे जीवन के लिए उन्होंने कम से कम पूर यो करूंगे अपने गाउं का और में गाउं ने इसके लिए बहुत बड़ा योगदान दिया है बहुत महत्वपुन बात है ये मेरे लिए इंका लालन पालन जैसे कि हर एक दिन थोड़ा थोड़ा पानी करके थोड़ी थोड़ी बुंदों से छिटकार करके इन्हें बड़ा दूसरी ग्राम पंचायतों के लिए अनुकर्णी है तो वहीं इस मॉडल की सफलता को देखते हुए शोदार्थियों की रूची भी इस मॉडल में जागी है इंप्रूव हो इसलिए मैंने अपने रिसर्च एरिया में इसको चुना है और यहां से जब मैं यहां आती हूं तो मुझे यहां से बहुत सारा मोटीवेशन मिलता है प्लस गर्स के लिए कि वह भी बहुत आगे बढ़ें और बहुत तरक्की करें कहते हैं परंपराएं वही अरुकर्णिये होती हैं जिनने तारकिक स्वरूप देते हुए सामाजिक मानिता परदान करते हुए अटूट शिर्धा के साथ जोड़ दिया जाए ऐसा ही कुछ देखने को मिला पिपलांदरी में जहां व्रक्षों को राखी बांद कर उनकी रक्षा का प्रण लिया पिपलांदरी की वाइलाओं और युवतियों ने आईई जानते हैं इस वारे में वहां की महिलाएं वा युवतिया क्या कहती है गुरिक्ष हमारे सच्चे रक्षक है जिस तरह ये हमें हवा वायू और ओक्सिजन वगेरा प्रदान करते हैं ये मानोजाती का ध्यान रख रहे हैं इस पावन अवसर पर रक्षाबंदन के पावन अवसर पर जिस तरह बेहने अपनी भाईयों को राखी बान कर उनकी लंबी उम्र की शपत ले रहे हैं यही है असली सोना इसे कभी मत खोना यह पर्यावरण महुसव महज पौधा रोपन और बेटियों को सुरक्षित करने तक ही सीमित नहीं है यहां बाकाइधा युवाओं को खासकर पुरुषों को शपत दिलवा कर पर्यावरण सरक्षन और बेटिय के लिए भी प्रेरित किया जाता है जिससे रखडान को लेकर ब्रांतिया वा विसंगतियां दूर हों और युवा रखडान के लिए आगे बढ़ें परयावरण दियुस पे सबसे पहले सबी विवाओं का धन्यवाद जो की इतने बर्चट के रखडान में इसा ले रहे हैं और यह अच्छा मौका है कि इस मौके पे सबी रखडान कर रहे हैं यहाँ पे जो सर्पन साब है विफलांतरी के वो ऑक्सिजन कर रखडान कर रहे हैं और यहां के युवा जो है रखडान कर रहे हैं तो यह बहुत अच्छी बात है और विवाओं को मैं कुन है दन्यवाद देना चाहूंगा कि वो गाउं के होके भी बर्चट के इस चीज मे अपने रखडान किया है आप रखडान करो किसी दूसरों की जिन्द की बचे इसलिए हमने रखडान किया है पेपलांतरी के इस पर्यावरन महुसब को देखने सुनने और समझने के बाद सहसा याद आती है स्वच्छ भारत मिशन की प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की ये पहल देश भर में अपनी चाप छोड़ चुकी है पिपलांतरी के राजगिय उच्छ प्रात्मिक विद्याले में कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिला हमारे यहां राज के उच प्रात्मिक विद्याले अपी प्लांत्री में स्वच्चता के मैत्व के बारे में बच्चों को बताया जाता है समझाया जाता है ठीक है और जिसका लगातार दीरे दीरे बच्चों पर असर भी हो रहा है यह और यह हमें मत्रब दिखने में आ रहा है और बच्चे साब सूत्रे स्वच आते हैं, गरमे, शाला में, गली महले में स्वचता का द्यान रखते हैं और स्कूल में भी हमने स्वचता के लिए कक्षाओं में कच्रापात्र की विवस्था की गई है और ground में मी बार अलग से कच्रापातर की विवस्ता है जिसको हमें समय समय पर जला दिया जाता है midday meal में भी हमारे यहां सफाई का विशेश द्यार रखा जाता है ताकि इस स्वच बारत मिशन जो गांधी जैनती पर बारत सरकार द्वारा स्टार्ट किया गया था उसमें हम काम्याब भी हासिल कर सकें और हमारी शाला भी उसमें सहयोग दे सकें और बच्चों से भी हम पूरा निवेदन करते हैं और बच्चों ने पूरा सहयोग भी किया इस स्वचता में पूरन रूप से हम काम्याब हो रहे हैं स्वच बारत मिशन को काम्याब करने में पात्र में डालते हैं चोटे बच्चे उनमें पनप्ती अच्छी आतते हैं खुशाल समाज और परवार के हंस्ते मुस्कुराते चहरे इन सब के लिए अठक प्रियास करने होते हैं ये किसी एक अकेले का काम नहीं सभी को अपनी जिम्मिदारी निभानी होगी देश को खुशाल बनाने के लिए पे प्लांतरी जैसा हरा भरा रखने के लिए सभी को याद रखना होगा कि पर्यावरण और सामाजिक संतलन ठीक है तो सब कुछ ठीक है ओ पधारो मरू धरते सेजे के सर्याँ बाले में हमोने पधारो मरू धरते जोडिदा सामाजिक आओने पधारो मरू धरते काज़िये रीरे फिशू तो मैं पत्यां लिखू सजाओ आड़ो है तोड़ा मिलो के भारो सामन भी तोड़ाई के सर्याँ बालने आओने पधारो मालो धरते जोडिदा साजने आओने पधारो मालो धरते जोडिदा सामाजिक आओने तुमासू कर गया का ले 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 गिलता गिलता हाल गली तुमारी घसगिया नलिलो की रे के सर्वा बाल में आओने पधारो मारे देश हरो धरते जोडिदा साजने आओने पधारो मा धरते जोडिदा सारिस जोडिदा सांजने आओने